प्यारे साथियों, आप सभी का हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से Class 10th के बच्चों के लिए 2024 बोर्ड परीक्षा के लिए लेटेस्ट सिलेबस लेकर के आ चुका हूं। और बच्चों, इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी के समक्ष इस पूरे सिलेबस का डिटेल्ड में डिस्कस करने वाला हूं। तो जो भी बच्चे बोर्ड परीक्षा 2024 के लिए तैयारी कर रहे हैं वो इस वीडियो को शुरू से लेकर के एंड तक जरूर देखेंगे। वीडियो को लाइक कर देंगे, शेयर कर देंगे। अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके साथ में सारे बेल आइकन हिट कर लेंगे, ठीक है। आओ बच्चे, सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि बोर्ड परीक्षा 2024 में आपको कौन-कौन से क्वेश्चन और कहां-कहां से किस चैप्टर से कितने क्वेश्चन आएंगे, सब कुछ मैं आप सभी को इस वीडियो के माध्यम से डिटेल में डिस्कस करूंगा। इसलिए आप सभी से हम्बल रिक्वेस्ट है, वीडियो को एक सेकंड भी स्किप मत करना, शुरू से लेकर के एंड तक जरूर देखना, क्योंकि जब तक आपको सिलेबस पता नहीं रहेगा तब तक आपको सिलेबस के हिसाब से पढ़ाई नहीं हो पाएगी, ठीक है। तो इसलिए आप सभी को करना क्या है, इस पूरे सिलेबस को देख लेना है और इसी सिलेबस के हिसाब से पढ़ाई को कंटिन्यू करना है, तभी आप बोर्ड के पेपर में अच्छे से अच्छे मार्क्स अचीव कर सकते हैं और अपने माँ बाप का सपना पूरा कर सकते हैं, ठीक है। आओ सबसे पहले साथियों ये समझ लो कि बोर्ड परीक्षा 2024 से ही आपका थोड़ा सिलेबस चेंज हो गया है, पैटर्न पेपर का भी चेंज हो गया है, क्योंकि हर एक पेपर में 20-20 एमसीक्यू पूछने, पूछा जा रहा है और 50 नंबर के क्वेश्चन जो कि रिटर्न तौर पे लिया जा रहा है, ठीक है। इतना बात समझ में आ गया। तो ये जो एमसीक्यू है, 20 बहुविकल्पी प्रश्न है, ये कहाँ से आएंगे, सबसे पहले इसको समझते हैं, उसके बाद ये 50 नंबर के क्वेश्चन कहाँ से पुटअप किए जाएंगे, इसको भी हम अंत में समझ लेंगे। क्लियर? चलो आओ समझ लेते हैं। सबसे पहला जो हमारा क्वेश्चन आता है 5 नंबर का, पहला चैप्टर से आता है हिंदी गद्य के विकास का संक्षिप्त परिचय से। इस वाले चैप्टर से यानी कि शुक्ल युग और शुक्लोत्तर युग को दोनों को मिला करके 5 नंबर के क्वेश्चन आएंगे, यानी कि हर एक क्वेश्चन 1 नंबर का होगा और 5 क्वेश्चन इस चैप्टर से पुटअप किए जाएंगे। क्लियर? आगे बात करते हैं सेकंड चैप्टर से, यानी कि सेकंड चैप्टर का कौन सा है, हिंदी पद्य के विकास का संक्षिप्त परिचय। इस वाले चैप्टर से यानी कि रीतिकाल और आधुनिक काल, इस दोनों को मिलाकर के 5 नंबर यहाँ से क्वेश्चन पुटअप किए जाएंगे। तो कुल मिलाकर के 10 नंबर के जो भी एमसीक्यू होंगे आपको 2 चैप्टर से मिल जाएंगे। तो इस दोनों चैप्टर को आराम से पढ़ना है, ध्यान से पढ़ना है और मन लगा करके पढ़ना है, अच्छे से पढ़ना है, तभी आप 10 नंबर यहाँ से अचीव कर पाओगे, ठीक है। और बाकी बचे 10 नंबर कहाँ से मिलेंगे इसको भी समझ लेते हैं। यहाँ पे देखो तो काव्य सौंदर्य के तत्व, अब देखो काव्य सौंदर्य के तत्व कौन कौन से होते हैं, जैसे रस हो गया, अलंकार हो गया, छंद हो गए, ठीक है। इस बात को समझते हैं। तो रस में कौन कौन सा रस पूछे जाएंगे, जैसे रस में बहुत सारे रस हैं, जैसे हास्य रस, करुण रस, ठीक है, बहुत सारे रस हैं, ठीक है। तो आपको मेन डिटेल में पढ़ना है हास्य रस एवं करुण रस, ठीक है, इस दोनों को ही पढ़ना है। और इसका क्या क्या पढ़ना पड़ेगा, सबसे पहले परिभाषा पढ़ना पड़ेगा, एग्जाम्पल और पहचान। क्या हास्य रस को परिभाषा कैसे किस प्रकार दे सकते हैं, इसके एग्जाम्पल कौन कौन से दे सकते हैं और इसका पहचान आप कैसे कर सकते हैं, इन सभी चीज़ों का पढ़ना पड़ेगा। रस से एक क्वेश्चन आएगा, ठीक है, और अलंकार से भी एक क्वेश्चन आएगा। और अलंकार में कौन कौन से अलंकार आएंगे, उपमा, रूपक और उत्प्रेक्षा, तीन ही अलंकार आपसे से पूछे जाएंगे, ठीक है।
बाकी यहाँ पे छंद से क्वेश्चन पुटअप किया जाएगा और छंद में पूछा जाएगा सोरठा एवं रोला, ठीक है। इसका लक्षण भी समझना है और एग्जाम्पल भी समझना है, क्योंकि कभी-कभी एग्जाम्पल भी पूछ देता है, ठीक है। इतना बात क्लियर समझ में आ गया। चलिए अब आगे बात कर लेते हैं हिंदी व्याकरण से भी क्वेश्चन पुटअप किए जाएंगे। तो हिंदी व्याकरण से शब्द रचना के तत्वों से क्वेश्चन पुटअप किए जाते हैं। जैसे यहाँ पे समझ लो उपसर्ग से क्वेश्चन आएंगे, प्रत्यय से भी आते हैं, समास से भी आते हैं और तद्भव तत्सम से भी क्वेश्चन पुटअप किए जाते हैं। कभी-कभी पर्यायवाची भी पूछ देता है, ठीक है। तो उपसर्ग में देखो अ वाले आएंगे, अन, अन्न वाले आएंगे, अति वाले, देखो ये सभी उपसर्ग के तत्व हैं, ठीक है। इस वाले को याद रखना है। उपसर्ग बहुत ही छोटा टॉपिक है, बहुत ही ईजी है। उपसर्ग और प्रत्यय दोनों से यहाँ पे आप आसानी से कलेक्ट कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे एक और टॉपिक आता है संस्कृत व्याकरण से, इसमें से भी क्वेश्चन पुटअप किए जाएंगे। इस संधि आ गया, शब्द रूप आ गया, धातु रूप आ गया, ठीक है। तो इन सभी से एक एक क्वेश्चन हमेशा आते हैं, ठीक, आएंगे ही, फिक्स है, इसमें कोई दिक्कत की संदेह की बात नहीं है कि नहीं आएंगे, ठीक है। तो संस्कृत व्याकरण से तीन नंबर, ठीक है, और हिंदी व्याकरण से चार नंबर, तो सात नंबर यहाँ से और इस वाले से रस छंद अलंकार से यानी काव्य सौंदर्य के तत्व से तीन नंबर के, तो कुल मिलाकर के दस नंबर यहाँ से और दस नंबर यहाँ पे पहला और दूसरा चैप्टर से, तो कुल मिलाकर के बीस क्वेश्चन यहाँ से हो गए बीस नंबर के। और आइए अब हम ये समझ लेते हैं खंड ब में जो क्वेश्चन आएंगे वो कहाँ से आएंगे, यानी कि वर्णनात्मक प्रश्न जो पूछे जाएंगे ये कहाँ से पूछे जाएंगे, इसको समझते हैं। तो सबसे जो पहला चैप्टर है कौन सा है, हिंदी गद्य का जो भी हमारा चैप्टर है उस वाले चैप्टर से छः नंबर क्वेश्चन पुटअप किए जाते हैं। कैसे आएंगे सबसे पहले ये समझो, गद्य हेतु, ठीक है, निर्धारित पाठ्य वस्तु से गद्यांश पर आधारित प्रश्न। सबसे पहले गद्यांश आएगा और गद्यांश में क्या करना होगा, एक छोटा सा पैसेज होगा, ठीक है, एक पैराग्राफ होगा, पैसेज होगा जो कि आपके सिलेबस से ही होगा, ठीक है। उस पैराग्राफ को, पैसेज को पढ़ना है और पढ़ करके तीन चार क्वेश्चन को हल करना होगा, ठीक है, जो कि प्रत्येक क्वेश्चन दो नंबर का होगा और ये टोटल क्वेश्चन छः नंबर के होंगे। क्लियर, इतना बात समझ में आ गया। जो अगला भी क्वेश्चन होगा वो भी छः नंबर का होगा, लेकिन पद्य वाला से होगा, ठीक है, पद्यांश पर आधारित होगा, ठीक है। वो कौन सा किस पे बेस होगा, पद्यांश स्टेंजा पे बेस होगा, ठीक है। छोटी सी कविता होगी या छोटा सा स्टेंजा होगा, उस स्टेंजा को पढ़ना है और पढ़ करके सारे क्वेश्चन को हल करना है, ठीक है। इतना बस समझ आ गया। चलिए अब आगे ये देख लेते हैं भाई कि संस्कृत गद्यांश का संदर्भ, ठीक है, एक छोटा सा संस्कृत गद्यांश का टुकड़ा दिया रहेगा, ठीक है, संस्कृत में एक टुकड़ा दिया रहेगा, उस गद्यांश को पढ़ना है और पढ़ करके संदर्भ प्रसंग व्याख्या उसका करना होता है, यानी कि हिंदी में अनुवाद करना होता है, ठीक है। इतना बात क्लियर समझ में आ गया। और इसी प्रकार संस्कृत गद्यांश का जैसे होता है सेम टू सेम उसी प्रकार से पद्य का भी होता है। पद्य मतलब जो छोटा स्टेंजा होता है, उस वाले क्वेश्चन का भी पाँच नंबर के आएंगे और ये भी पाँच नंबर का आएगा, तो दस नंबर यहाँ से आ जाएंगे, ठीक है। चलिए अब आगे हम बात कर लेते हैं कि एक खंड काव्य आता है। खंड काव्य एक हर एक जिले का अलग अलग होता है, ठीक है। मैंने ऑलरेडी कई बार डिस्कस कर चुका हूँ कि कड़खंड काव्य वाला कहाँ से होता है, ठीक है, सब कुछ। तो ये तीन नंबर का होता है, ये बेसिक बात है, आप सभी को पता होना चाहिए, ठीक है। चलो अब आगे जो कि मेन टॉपिक है हमारा, जो कि बोर्ड के पेपर में हर साल पूछा जाता है कि गद्य खंड और पद्य खंड, ठीक है, गद्य से और पद्य से, यानी कि लेखक का और कवि का, ये बोर्ड के पेपर में हर साल हमेशा गारंटी है, ठीक है, हमेशा आता है जीवन परिचय, और जीवन परिचय बोर्ड के पेपर में पाँच नंबर का आता है, ठीक है, और पाँच नंबर गद्य से आएगा और पाँच नंबर पद्य से आएगा, यानी कि पाँच नंबर में लेखक का लिखना होगा और पाँच नंबर में कवियों का लिखना होगा। तो किसी तीन तीन दिया रहता है और तीनों में से किसी एक को ही लिखना होता है, तो कुल मिलाकर के दो जीवन परिचय लिख दोगे, यहाँ से दस नंबर आपको मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए अब आगे हम बात कर लेते हैं संस्कृत खंड काव्य के आधार पे पाठ्य वस्तु से कंटेस्ट किया हुआ एक श्लोक लिखना होगा, एक पोएट, पोएम लिखना होता है, और पोएम नहीं पता हो तो ठीक है आपको यहाँ पे दो, दो नंबर का पूछा जाता है, ठीक है। इस बात को ध्यान में रखना है, ठीक है। चलो आगे देख लेते हैं। और इसी पे संस्कृत के आधार पे ही आप सभी से कुछ क्वेश्चन पूछे जाएंगे, एक दो, उसको भी यहाँ पे हल करना होगा, जो कि प्रत्येक क्वेश्चन दो नंबर का होता है, यहाँ से चार नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। अब जो कि मेन मेजर टॉपिक है, इसको ध्यान से समझना है, निबंध रचना। ये बोर्ड के पेपर में हर साल पूछा जाता है, ठीक है। और ये जो क्वेश्चन है बोर्ड के पेपर में मैक्सिमम मार्क्स में पूछा जाता है। यही एक ऐसा क्वेश्चन है जो कि बोर्ड के पेपर में नौ नंबर का पूछा जाता है। कितने नंबर का? नौ नंबर का। अब आइए हम ये समझ लेते हैं भैया कि ये जो निबंध रचना आता है किस किस टॉपिक पर आ सकता है, इसको समझ लेते हैं। तो सबसे पहले वैज्ञानिक दृष्टिकोण से आ सकता है, या सामाजिक दृष्टिकोण से आ सकता है, या धार्मिक। बोल देगा कि भाई इस धर्म पे, धार्मिक मतलब किसी भी धर्म को लेकर के बोल देगा कि भाई निबंध की रचना करिए। जैसे आर्थिक समस्याएं हो गई, आर्थिक समस्याएं मतलब जैसे जनसंख्या का घटना या बढ़ना या जो भी पॉपुलेशन विस्फोट होता है, उस पर आप सभी को यहाँ पर निबंध का रचना करना होता है। जैसे स्वास्थ्य पे आ गया, ठीक है, या कोई भी बीमारी आ रही है ट्रेंड में, जैसे कोरोना आ गया था तो कोरोना पे निबंध लिखना होता है। अभी आई फ्लू चल रहा है तो मुझे आशा ना पूरा भरोसा है कि आई फ्लू पे इस बार आ सकता है निबंध लिखने के लिए, ठीक है। तो इस बात को ध्यान में रखना है। ये यातायात के नियमों के साधन या नियम जो भी होते हैं, इस पर आप सभी को निबंध का रचना करना होता है। या मेरी पुस्तकालय, मेरे कवि, मेरी, ठीक है, विद्यालय, किसी भी एक टॉपिक दे देगा, उसी टॉपिक पे क्या करना होगा, आपको निबंध की रचना करना होगा। और निबंध रचना करने के लिए मैंने कई बार आप सभी से बताया कि भाई निबंध रचना करने के लिए कौन कौन से मेन मेन टॉपिक होते हैं। तो सबसे पहले आप सभी को क्या करना होता है, सबसे पहले प्रस्तावना लिखो, फिर प्रस्तावना के बाद उसको हेडिंग लगाओ, कम से कम पाँच दस हेडिंग लगाओ, अंत में उपसंहार लिखना नहीं भूलना है, ठीक है। इस बात को ध्यान में रखना है। इतना बात आप सभी को अगर आप क्लियर तरीके से रखते हो माइंड में तो आप बोर्ड के पेपर में अच्छे से अच्छे मार्क्स अचीव कर सकते हो, ठीक है। और साथियों एक बात और, आप सभी को जो भी प्रैक्टिकल वगैरह होते हैं वो तो तीस नंबर के आते हैं, ये तो आपको स्कूल से कॉलेज से मिल जाएंगे, इसके लिए आप बेफिक्र रहिए। लेकिन जो भी आपको बोर्ड के पेपर में लड़ना है, ठीक है, जिन क्वेश्चन के लिए, जिन नंबरों के लिए, उसको आप अभी से अभी लग जाइए, ठीक है। क्योंकि स्कूल वाला तो ईमानदारी से एक दो नंबर काट करके पूरा तो दे ही देता है, लेकिन आपको अपने भी मेहनत करना है खुद पे, ठीक है। जो भी आपके पास समय है, टाइम है, उसको रिस्पेक्ट करिए और उसका यूटिलाइज करिए, ठीक है, तभी आप बोर्ड के पेपर में अच्छे से अच्छे मार्क्स अचीव कर सकते हैं। तो प्यारे साथियों आज के लिए बस इतना ही। इसी प्रकार मैंने बहुत सारे जो भी हर एक सब्जेक्ट हैं उसका मैं ऑलरेडी मैंने बना दूंगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप उसे देख लीजिएगा, ठीक है। जो भी सब्जेक्ट वगैरह है उनका मैं सिलेबस ला दूंगा, आप आसानी से देख लीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।